Hello friends welcome to my channel, Little Growth. Today's topic is importance of water.
पानी का महत्व। पानी सबसे महत्वपूर्ण पदार्थों में से एक है जो पौधों और जानवरों के लिए आवश्यक है। हम पानी के बिना अपने दैनिक जीवन का नेतृत्व नहीं कर सकते। पानी हमारे शरीर के आधे से अधिक वजन को बनाता है। पानी के बिना दुनिया के सभी जीव मर सकते हैं। पानी केवल पीने के लिए ही नहीं, बल्कि हमारे दैनिक जीवन के उद्देश्यों जैसे स्नान, खाना पकाने, सफाई और कपड़े धोने आदि के लिए भी आवश्यक है। जल का संघटन। जल हाइड्रोजन के दो और ऑक्सीजन के एक परमाणु से मिलकर बनता है। इसका रासायनिक सूत्र H2O होता है। जल की तीन अवस्थाएं होती है, ठोस, द्रव और गैस। पृथ्वी के लगभग 70 प्रतिशत भाग पर जल विद्यमान है, परंतु इसका सत्तानवे प्रतिशत हिस्सा खारा है, जिसे किसी भी प्रयोग में नहीं लाया जा सकता। यह महासागरों, सागरों के रूप में वितरित है। जल एक रासायनिक पदार्थ होता है। यह रंगहीन, गंधहीन होता है। इसका अपना कोई रंग नहीं होता, जिसमें घोला जाए उसी का रंग ले लेता है। जल का क्वथनांक बॉइलिंग पॉइंट 100 सी होता है। जल का पृष्ठ तनाव सरफेस टेंशन उच्च होता है, क्योंकि उनके अणुओं के बीच होने वाली अंतःक्रिया कमजोर होती है। जल की प्रकृति ध्रुवीय होती है, इस कारण इसमें ऊंचा आसंजक गुण होता है। जल बहुत अच्छा विलायक सॉल्वेंट होता है। जो पदार्थ अच्छी तरह से पानी में घुल जाते हैं, उनको हाइड्रोफिलिक की संज्ञा दी जाती है, जैसे नमक, चीनी, अम्ल, क्षार आदि। कुछ पदार्थ पानी में घुलनशील नहीं होते, जैसे तेल और वसा। हम पानी के बिना जीवन की कल्पना नहीं कर सकते। पीने और घरेलू उद्देश्यों के अलावा पानी हमारी दुनिया के अस्तित्व के लिए महत्वपूर्ण है। हमारी अच्छाई और आने वाले भविष्य के लिए जल का संरक्षण महत्वपूर्ण है। हमें पानी बचाने के लिए पहल करने की जरूरत है, चाहे कमी हो या न हो। पानी हमारे लिए बहुत मायनों में आवश्यक है। अस्तित्व के लिए पानी पीना और अपने द्वारा खाए गए भोजन को पचाने के लिए नहाना, खाना बनाना, हमारे कपड़े और चीजें धोना, बर्तन साफ करना और घर की साफ सफाई। इसके अलावा स्वस्थ फलों और सब्जियों को प्राप्त करने के लिए हमें पौधों, पेड़ों और फसलों के लिए नियमित रूप से भरपूर पानी की आवश्यकता होती है।
Thank you friends for watching the video. Please don't forget to like, share and subscribe.